1857 से भी पहले ओड़िसा में सुनाई पड़ा था विद्रोह का सुर्ख, वीरों की ललकार और क्राम्ति की पहली पुकार चालिक बचनलाद! चालिक बचनलाद! ओड़िसा के तटवर्थी क्षेत्र में बसा है खुर्धा नगर, जहांके वीर पाइक का युद्धाओं के पराक्रम के खिस्से सुनने, समुत्र की लहरें भी लौट-लौट कराती हैं। सन 1804 अंग्रेजों से युद्ध के बाद खुर्धा के राजा मुकुंद देव को बंदी बनाया जा चुका था। उनके दीवान और मंत्री जई राजगुरू ने युद्ध का पूरा जिम्मा अपने सर लिया। मुकद्धा चला और 1806 में अंग्रेजों ने बड़ी निर्मम्ता से उनका वद कर दिया। खुर्धा अब इस्ट इंडिया कंपनी के अधीन था। आए दिन नए खानून बनने लगे। लोगों से उनकी जमीन चायदा छीन ली गई। देश को ऐसा ग्राण लगा कि हर और अंधकार चा गया। जिस भूमी पर जई राजगुरू का खुन गिरा था। उसी की मिट्टी को माथे पर लगा। बक्सी जगबंधू ने पाइक का विद्रोह का शंक बजाया। पाइक का विद्रोह वो दावानल बन गया। जिसमें अंग्रीजों का वर्चस्व भस्म होने लगा। जंगलों में छुपे पाइक का युद्धा घात लगा कर हमला करते और कमपनी के दफ्तरों, गोदामों और खाजानों को तहस नहस करते थे। मीर हैदर अली, दीनबंधु सामंतराय महपात्र, दामु सुबुध्धी मौंगो राज, सामंतमाधव चंद्र रावतराय, फिंड की बाहु बढ़ेंतों, और पूर्तिबास पाठसानी जैसे रांबांकों को साथ लेकर सरदार बक्सी संगष करते रहें। सबका लक्ष एक था मात्र भूमे की आजादे। जिन नागरिकों में राष्ट्र संबान का बोध है, वे सदा ही आजाद रहते हैं और देश हित में नई क्रांतियान लाते रहते हैं। दूर द्रश्टा और अध्भुत रणनी दिकार, पराक्रमी युद्धा, प्रकर राष्ट्र भक्त, प्रतापी नेता और भारतिय स्वतंत्रता संग्राम के प्रथम शही, अपराजित अजे, जोई राजगुरू, युगों युगों तक हमारे प्रिर्णा के स्वोट बने रहेंगे, जई राजगुरू की जय, जय जगनात